दोस्तों नमशकार, आज़ की शोर्ट वीडियो में हम इंगिलिश वर्ड स्पैंक का सही मतलब जानेंगे, इसके सिनॉनिम्स और अंटरिम्स के बारे में जानेंगे और इस वर्ड को संटेंसेज में इस्तमाल करना सीखेंगे spank जो की एक verb होता है और इसका सही मतलब होता है to hit a child on his or her bottom with an open hand as a punishment यानि सजा देने के लिए किसी बच्चे के पीछी धपड मारना बच्चे की नितंबों पर जोर से मारना इसके synonyms होते हैं प्यारे दोस्तों smack, slap, hit इसके antonyms होते हैं praise, appreciate, save चलिए examples के जरीए इसको अच्छे से समझ लेते हैं तुमने उसके नितंबों पर क्यों मारा भई? आप इसे कहेंगे why did you spank him? एक और example देख लिजिए किसे ने कहा मैंने उसके पीछे नहीं मारा आप इसे कहेंगे who said I didn't spank him? who said I didn't spank him? अब एक sentence है आपके लिए उसने खुद मुझे बताया कि तुमने उसके पीछे मारा आप इसे English में translate करके comment box में जरूर इतने की कोशिश करना आज के लिए तो नहीं प्यारे दोस्तों बहुत जल मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं डस्तिंग टोपी के साथ जय ही इस जय भार